तो चलिए हम लोग एक और क्वेश्चन को देखते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन तो हम लोग समझते हैं कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये हम लोग क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में देखिए, किसी प्राकृतिक संख्या का प्रत्येक अंक या तो तीन या चार है, या तो पूरा या तो चार। यह संख्या तीन और चार दोनों से विभाजित, तो ऐसी सबसे छोटी। अब ये क्वेश्चन पर, ये क्वेश्चन भी अगर देख रहे होंगे, ये क्वेश्चन डिविजिबिलिटी पर बेस्ड है। इसी UPTET के 2017 का जो पेपर है, इसी में एक और क्वेश्चन आया है जो 11 की डिविजिबिलिटी, वो आप देख भी सकते हैं। अब हम इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की बात करें तो तीन और चार से डिविजिबिलिटी की बात की जाए तो सबसे पहले हम चार की बात करते हैं। चार से डिविजिबल वही नंबर होगा जिस नंबर के लास्ट की जो दो डिजिट हैं, लास्ट की दो डिजिट जो हैं वो आपका चार से डिविजिबल, लास्ट की दो डिजिट, ये चीज ध्यान ध्यान में रखना। मैं क्या कह रहा हूँ, लास्ट की दो डिजिट चार से डिविजिबल हैं तो वो पूरा पूरा नंबर जो है चार से डिवाइड हो जाए। अब तीन की बात करते हैं, तीन से कौन सा नंबर, तीन से अगर नंबर की डिविजिबिलिटी की बात करें तो सभी नंबर को जोड़ लीजिए, सभी नंबर को ऐड कर लीजिए और ऐड करने पर, सभी नंबर को ऐड करने पर पूरा का पूरा जो नंबर है अगर वो तीन से डिविजिबल है तब जो है होल नंबर जो गिवन रहेगा, पूरा नंबर जो रहेगा वो पूरा पूरा नंबर आपका तीन से डिविजिबल। कैसे चेक करेंगे, सभी नंबर्स को जोड़ लीजिए, उसको तीन से डिवाइड करके देख लीजिए, तो वो जो नंबर होगा वो अगर डिवाइड हो जाएगा, ये नंबर अगर डिवाइड हो जा रहा है जो, तो वो पूरा नंबर भी आपका डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग तो सबसे पहले देखिए ऑप्शन ए को देखते हैं, ऑप्शन में से देखते हैं, ऐसे क्वेश्चन को ऑप्शन से देखेंगे ज़्यादा इजी होगा। ऑप्शन से देखते हैं तो क्योंकि इसमें जो है तीन है पहले ऑप्शन में, तीन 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 बार लिखा हुआ है, तो इसमें देखें लास्ट का दो दो डिजिट जो है थर्टी थ्री है, थर्टी थ्री फोर से डिविजिबल नहीं है, तो मतलब ये नंबर तो हम, ये तो हमारा आंसर। दूसरे केस में आते हैं, बी में, बी में देखिए, बी में क्या है आपका ट्रिपल फोर है, ठीक है। तो लास्ट की चार से डिविजिबिलिटी के लिए मैंने क्या बताया, लास्ट की जो है दो डिजिट को देखेंगे, क्या ये चार से डिविजिबल है, चार से डिवाइड कर दोगे तो इलेवन आ जाएगा, तो ये डिविजिबल है, ठीक है। अब तीन से डिविजिबिलिटी कैसे करते हैं, इन सभी नंबर्स को जोड़ लीजिए, जोड़ने पर कितना आया, बारह आया। क्या ये तीन से डिविजिबल है? हाँ ये तीन से डिविजिबल है, क्योंकि थ्री फोर जा, थ्री फोर जा कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, तो ये तीन से भी डिविजिबल है। इसका मतलब ये जो है आंसर आपका ये सही है। ट्रिपल फोर जो है तीन से भी डिविजिबल है और फोर से भी। अब चलिए नेक्स्ट ऑप्शन पर भी देख लेते हैं। इसमें दिया है सी, सी फोर्टी फोर दिया है, तो फोर्टी फोर को देखें तो लास्ट की दो डिजिट को देखें फोर से डिविजिबिलिटी, तो ये तो ठीक है, लेकिन जब थ्री की डिविजिबिलिटी देखेंगे चार और चार जोड़ के तो आठ आएगा। आठ क्या तीन से डिविजिबल है? नहीं डिविजिबल है, तो ये भी गलत हो जाएगा। सेम इसी तरीके से आप इसको भी चेक कर सकते हैं डी को। डी में अगर देखें लास्ट की दो डिजिट तो फोर्टी फोर है, ये भी फोर से डिविजिबल हो जाएगा, ये तो सही है, लेकिन जब तीन से डिविजिबिलिटी चेक करेंगे डी के लिए तो चार चौक सोलह हो जाएगा। सोलह क्या तीन से डिविजिबल है? नहीं डिविजिबल है, तो मतलब ये भी नहीं सही हो। इस तरीके से आपने चेक कर लिया, जो ऑप्शन आपका करेक्ट था वो ऑप्शन ही इसमें करेक्ट है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना।